बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम Mohsin और आप देख रहे हैं forex sekho. एक स्ट्रेटजी मैंने आपके साथ शेयर की थी और इसके ऊपर आज काफ़ी ट्रेडर्स ने काम भी किया, पहले भी इसके ऊपर प्रैक्टिस कर रहे हैं। और ये जो स्ट्रेटजी है मैंने आपके साथ जो शेयर की थी मूविंग एवरेज के ऊपर, जस्ट टू मूविंग एवरेजेस को हम यहाँ पे यूज़ करें, एक पचास का और दूसरा टू हंड्रेड का मूविंग एवरेज। और इसके ऊपर मैंने स्ट्रेटजी जो आपको बताई थी वो ये थी कि आप जैसे ही पाँच पचास वाला जो मूविंग एवरेज है अगर मार्केट उसके ऊपर क्लोजिंग करती है, जैसे कि यहाँ पे इसने कैंडल क्लोज़ की, तो आप यहाँ से जो है वो बाय की ट्रेड ले सकते हैं और यहाँ से आप बाय की ट्रेड ले सकते हैं। और दूसरा इसका ये भी था कि अगर आप बिल्कुल मोहतात करना चाहें मज़ीद ट्रेडिंग को तो आप यहाँ से भी ट्रेड कर सकते थे, मतलब यहाँ से। तो अगर आप सेम उसी के ऊपर जैसे ही पचास के ऊपर उसने क्लोजिंग दी तो आप ट्रेड करते तो आप देखें कितना ज़्यादा मूव किया है गोल्ड यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक मूव किया है, ठीक है। उसके बाद अगर हम साथ देखें पाउंड को तो पाउंड भी सेम स्ट्रेटजी के ऊपर ही आ, आपको अच्छा खासा आज प्रॉफिट जितने भी हमारे साथ काम करें लोग, काफ़ी दोस्तों ने निकाला। और मैं ये आपको जस्ट दिखाना चाहता हूँ कि स्ट्रेटजी कितना काम करती है या नहीं करती। तो यहाँ पे देखें एग्जैक्टली यहाँ से इस कैंडल ने जो है वो ऊपर क्लोज़ किया। वैसे यहाँ पे भी था, यहाँ पे यहाँ पे भी आप कह सकते हैं और यहाँ से भी आप ट्रेड ले सकते थे। ये देखें यहाँ पे भी उसने क्लोजिंग की ऊपर, बट अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे इसने क्लोजिंग की है पचास के ऊपर, टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के ऊपर। और टू हंड्रेड मूविंग एवरेज को यहाँ से अगर हम ट्रेड उठाएँ तो आप ख़ुद देखें यहाँ पे कितनी ज़्यादा मतलब कि पॉजिटिव ट्रेड गई है और कितना ज़्यादा आप बेनिफिट उठा सकते हैं। forex में कोई भी स्ट्रेटजी हंड्रेड परसेंट काम नहीं करती है। ये कोई एक ऐसा फार्मूला नहीं है कि मैंने आपको ये बताया कि आ, ऐसे आप कर लें पचास के ऊपर जैसे ही क्रॉस करें मार्केट तो आप उसको बाय कर लें, नीचे क्रॉस करें तो सेल कर दें। इतना ही अगर forex trading में होता या इतना ही ट्रेडिंग का एक रूल होता तो फिर तो क्या ही बात थी, ट्रेडिंग तो बहुत आसान थी, हर पर्सन ही ये कर सकता था कि जैसे इसको क्रॉस करे तो बाय एंड सेल कर सकता था, ठीक है। लेकिन देखें स्ट्रेटजी काम तब करती है जब आप उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करें। और अभी भी ये दो एक पैटर्न बना रही है मार्केट, अभी एक पैटर्न बना के बैठी हुई है और इसको भी मैं ऑलरेडी पहले समझा चुका हूँ, तो आप इसके ऊपर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पे मूविंग एवरेज के ऊपर बात कर रहे हैं कि जो ये स्ट्रेटजी मैंने आपके साथ शेयर की थी। देखें बात करने का मकसद ये है कि आपको वेट करना पड़ता है उसके इम्प्लीमेंट का। और जैसे कि अभी मार्केट बिल्कुल ऊपर है, हालांकि मूविंग एवरेज के ऊपर मार्केट चल रही है, लेकिन यहाँ पे अगर मैं बाय की ट्रेड लगाता हूँ तो मेरे लिए सही नहीं है। आ, मुझे वेट करना पड़ेगा इसको कहीं किसी ना किसी जगह पे वो अगर मार्केट क्रॉस करती है तो then हम उसके ऊपर कुछ सोच सकते हैं। और फिर कोई भी स्ट्रेटजी है वो एक टाइम के हिसाब से आ, काम करती है। ऐसा नहीं है कि मार्केट, जैसे कि अभी हम अगर पाउंड में काम कर रहे हैं, पाउंड यूएसडी में, ये जैसे कि मार्केट है, और आप इसकी ट्रेड को एक्टिव कर देते हो सुबह के टाइम जब ये दोनों मार्केट्स बंद होती हैं, या फिर रात को आप कर देते हो एक्टिव एस, और जैसे ही वो क्रॉस करती है तो आप उसको मार्केट में एंटर हो जाते हो या बार बार आप उसके एंट्री लेते हो। तो देखें ऐसा प्रॉफिट, ऐसे इस तरह से प्रॉफिट निकालना मुमकिन नहीं होता। आपने मार्केट को हिसाब से देखना है कि अगर हम पाउंड यूएसडी में ट्रेड कर रहे हैं तो पाउंड यूएसडी की जो मार्केट है वो ओपन कब होती है, उसमें कब मूवमेंट आता है और किस तरह से वो मूव करेगी, तो वो सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ती हैं, देन आप उसमें ट्रेड में जाते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने जब भी आप घर में आए हैं या आपने कंप्यूटर ऑन किया तो आपको लगा जी अच्छा मूविंग एवरेज यहाँ पे क्रॉस किया, इसका मतलब अभी और बहुत ऊपर जाएगा, तो आप यहाँ पे एक और बाय लगा देते हो, तो ऐसा तो फिर लॉस ही होगा ना। आपने स्ट्रेटजी को प्रैक्टिस करना है, वेट करना है, तो आप इंशाल्लाह इसमें से प्रॉफिट उठा सकते हैं। इसी की तरह की और भी स्ट्रेटजी मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा आने वाली वीडियोस में, और काफ़ी एडवांस्ड चीज़ें भी आने वाली हैं। मेरा मकसद है यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो मैं ट्रेडिंग सिखा पाऊँ। एक एजुकेशनल बेस्ड चैनल है जिसमें आपको विदाउट किसी भी फ़ीस के अदा किए बगैर आप जो है वो एक forex के अंदर कैसे ट्रेड करना आप इसको सीख सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप लॉस ना करें, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि आप प्रैक्टिस करें। जो चीज़ें मैंने आपको बताई उसको उसको डेमो पे कम अज़ कम ट्रेड करें। और एक और भी आ, फेल होने का एक और भी आ, मतलब कि हो, मसला ये होता है कि लोग एक दिन एक स्ट्रेटजी को ट्राई करते हैं उनकी अपनी गलती की वजह से, या वैसे वो काम नहीं करती है, कोई भी स्ट्रेटजी हंड्रेड परसेंट काम नहीं करती। तो एक ट्रेड अगर उनकी नेगेटिव चली गई है तो वो अगले दिन एक नई स्ट्रेटजी पे काम करना शुरू कर देते हैं। देखिए किसी भी स्ट्रेटजी को अगर आपने इम्प्लीमेंट करना है तो कम अज़ कम आप रोज़ाना की चार या पाँच ट्रेड उसके ऊपर लगाएं और उसमें आप रेशो देखें कि कितनी ज़्यादा मतलब कि उस पर वो आ रही है आपकी जो जो टीपी वाली ट्रेड्स हैं जो प्रॉफिट दे रही हैं आपको वो कितनी है, लास्ट वाली कितनी है, एक एवरेज निकालें, देन आप उस स्ट्रेटजी को किसी बारे में उसके बारे में आप कह सकते हैं ये गलत है या सही है। तो यहाँ पे तीन चार ट्रेड का मतलब ये नहीं है कि आप लगाएं, लाजमी लगाएं, लेकिन अगर आपको मिलती हैं पंद्रह मिनट की कैंडल के ऊपर प्रैक्टिस करेंगे तो आपको काफ़ी ट्रेड्स मिलती हैं, और अगर एक दो भी मिलती हैं पूरे महीने की एवरेज निकालें, पंद्रह दिन की एवरेज निकालें, कम अज़ कम एक या दो महीने उसके ऊपर प्रैक्टिस करें उस सेम स्ट्रेटजी के ऊपर, फिर आप उसके ऊपर जो है वो वर्क कर सकते हैं। तो होप्स हो कि आप इस चीज़ को समझे होंगे, और जिन्होंने भी इससे प्रॉफिट निकाला है या इस स्ट्रेटजी पे काम कर रहे हैं वो नीचे ज़रूर कमेंट में बताइएगा। और आप मज़ीद और मैं आपको स्ट्रेटजी बताऊं किस लेवल की आप करना चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट में लाजमी बता कर, मैं आप सबके कमेंट्स पढ़ता हूं तो उससे मुझे हेल्प भी मिलती है कि आप क्या चीज़ जो है वो सीखना चाहते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।